Hello friends, welcome to my channel. जैसा कि आप सभी लोग जानते हो, आज शाम को गुजरात यूनिवर्सिटी के द्वारा पाँच बजे final merit list Gujarat university की वेबसाइट पर अपलोड कर दिया गया है। इसके रिगार्डिंग गुजरात यूनिवर्सिटी ने गाइडलाइंस भी दिया है कि फर्स्ट राउंड का Final Merit List आए उसके बाद क्या करना है। तो सबसे पहले आपके पास जो यूज़र नेम एंड पासवर्ड है उससे एडमिशन पोर्टल पर लॉगिन कर लेना है। एडमिशन पोर्टल की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में रख दूंगा। अभी ये Final Merit List या कहो कि फर्स्ट अलॉटमेंट ऑफर, उसमें आप लोग अपना मेरिट रैंक देख सकोगे। अभी सभी स्टूडेंट्स जिनका नाम मेरिट में आ रहा है उन सभी स्टूडेंट्स को ऑनलाइन एड होक फीस पे करनी होगी, जो बॉयज़ के लिए 500 और गर्ल्स के लिए 200 रुपये हैं। आप सभी को सिर्फ ऑनलाइन ही पेमेंट करना रहेगा। वो आप credit card, debit card, net banking या यूपीआई से पेमेंट कर सकोगे, जिसका कोई भी एक्स्ट्रा चार्ज नहीं रहेगा। अभी एडमिशन ऑफर लेटर की प्रिंट और एडहोक फीस पेमेंट करी होगी, उन दोनों की प्रिंट निकाल लेनी है। फिर एडमिशन ऑफर लेटर की प्रिंट और एडहोक फीस पेमेंट दोनों की प्रिंट निकाल करके कॉलेजेस में एडमिशन के लिए फिजिकली जाना रहेगा। अब कॉलेजेस में रिपोर्टिंग आप लोग शनिवार 5 अगस्त एंड सोमवार को 7 अगस्त तक ही कर पाओगे। अगर आप इन दिनों में कॉलेज में एडमिशन कराने नहीं जाओगे तो आपका एडमिशन नहीं गिना जाएगा। चलिए अभी जानते हैं कि जिन भी स्टूडेंट्स के पास एडमिशन ऑफर लेटर आ गया है या उनका नाम किसी कॉलेज के मेरिट लिस्ट में आ गया है, उनको लॉ कॉलेजेस में एडमिशन कैसे करना होगा वो। तो सभी स्टूडेंट्स को जिन भी कॉलेजेस में नाम आया है उन सभी स्टूडेंट्स को कॉलेजेस के एडमिनिस्ट्रेशन यानी कि काम के टाइम पर कॉलेज में जाना रहेगा। आप सभी को कॉलेजेस में एडमिशन के लिए कौन से डॉक्यूमेंट्स साथ में लेके जाने होंगे वो आपको बता देता हूँ। Admission offer letter and ad hoc payment की प्रिंट, सभी original documents and self attested xerox copies, graduation certificate, सभी सेमेस्टर की marksheets, HSC marksheet, SSC marksheet, फिर school leaving certificate, Aadhaar card, passport size के दो फोटोज़, पीईसी सर्टिफिकेट अगर स्टूडेंट ने ग्रेजुएशन गुजरात के बाहर किसी यूनिवर्सिटी से किया हो तो, अभी अगर किसी स्टूडेंट्स को कोई कॉलेज अलॉट हो गई है और उसे उस कॉलेज में एडमिशन नहीं लेना है तो उसे एडहोक फीस पे करनी है और 8 अगस्त तक का वेट करना होगा। उस दिन रीशफलिंग राउंड होगा और उसकी नोटिस के हिसाब से आगे की प्रोसेस करनी रहेगी। अगर स्टूडेंट चाहता है तो वो एडहोक फीस भरे बिना भी अपनी सम्मति देके 8 अगस्त को रीशफलिंग राउंड के लिए अप्लाई कर सकता है। यानी कि अगर किसी स्टूडेंट को अभी एडहोक फीस पे नहीं करनी, तब भी वो रीशफलिंग राउंड के लिए अप्लाई कर पाएगा। अगर स्टूडेंट्स किसी भी रीजन की वजह से फर्स्ट राउंड में एडमिशन नहीं लेते हैं और रीशफलिंग राउंड में भी अप्लाई नहीं करते हैं, तो आपको फर्स्ट राउंड में कॉलेज अलॉट हुआ हो तो वो ऑटोमेटिकली कैंसिल हो जाएगा और उन स्टूडेंट्स के नाम नॉन रिपोर्टेड कैंडिडेट्स में गिने जाएंगे। आप सभी को एक बार फिर से बता देता हूं कि कॉलेजेस में रिपोर्टिंग करके एडमिशन्स लेने की तारीख 5 अगस्त एंड 7 अगस्त है और आप कॉलेजेस के काम के वक्त जाके एडमिशन ले सकते हो। अब मैं आपको बता देता हूं कि अगर किसी को कॉलेजेस अलॉट नहीं हुई है और उनका एडमिशन नहीं हुआ या फिर जिसका एडमिशन हो गया है, उन सभी स्टूडेंट्स को करना क्या है। 8 अगस्त को सभी स्टूडेंट्स जिन्होंने एडमिशन सिक्योर कर दिया है, उन सभी स्टूडेंट्स को 4 बजे से पहले कॉलेजेस में रिपोर्टिंग करना रहेगा। उसी दिन रात को 8 बजे के बाद आप सभी को फर्स्ट राउंड के बाद कॉलेजेस में जितनी सीट्स वैकेंट रहेगी वो देखने को मिलेगी, जिसमें आप सेकंड राउंड, जिसे रीशफलिंग राउंड भी कहते हैं, उसके लिए कॉलेजेस सिलेक्ट कर सकोगे। अब 10 अगस्त शाम को 5 बजे के बाद सेकंड राउंड का मेरिट लिस्ट जाहिर किया जाएगा और सभी स्टूडेंट्स जिनका फर्स्ट राउंड में नहीं हुआ या जिन्होंने कॉलेज अलॉट होने के बाद भी उनमें एडमिशन नहीं लिया है और फिर से रीशफलिंग राउंड के लिए अप्लाई किया है, उन सभी को कॉलेजेस अलॉट की जाएगी। 11 अगस्त एंड 12 अगस्त को आपको जो कॉलेजेस अलॉट हुई होंगी उनमें एडमिशन्स सिक्योर करने के लिए एड होक फीस पे करनी रहेगी और फिजिकली आपको आपके सभी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स कॉलेजेस में लेके जाना है। अगर डॉक्यूमेंट्स लेके नहीं गए तो एडमिशन नहीं हो पाएगा। अभी मैं एक और ज़रूरी बात आप सभी को बता देना चाहता हूँ कि बहुत से स्टूडेंट्स मुझसे पूछ रहे हैं कि मुझे उस कॉलेज में जाना था और वो कॉलेज मेरिट लिस्ट में नहीं आई है, तो क्या मुझे रीशफलिंग राउंड के लिए वेट करना चाहिए या फिर उसी कॉलेज में एडमिशन ले लेना चाहिए। तो मैं आप सभी को बता देता हूँ, इस बार ग्रांट इन एड कॉलेजेस में सीट बहुत कम है और सभी लोगों का एडमिशन उन ग्रांट इन एड कॉलेजेस में नहीं हो सकता। अभी दो सबसे फेमस ग्रांट इन एड कॉलेजेस है, एक एल ए शाह एंड दो I am Nanavati. अब इन दोनों की सीट्स मिलाकर 132 है, तो सभी लोगों को उन कॉलेजेस में एडमिशन नहीं मिल सकता।
अभी एक बार में गुजरात यूनिवर्सिटी ने किस कॉलेज की कितनी सीट्स पर मेरिट लिस्ट निकाला हुआ है उसका मुझे कोई आइडिया नहीं है। अभी अगर किसी को ग्रांट इन एड कॉलेजेस में एडमिशन मिल गया है, यानी कि अगर किसी स्टूडेंट का नाम ग्रांट इन एड कॉलेजेस में आया है, फिर भी अगर उन्हें रीशफलिंग राउंड के लिए वेट करना है तो उनको रीशफलिंग राउंड में उसी कॉलेज में वापस आएगा या जिन कॉलेज में उन्हें एडमिशन चाहिए उस कॉलेज का नाम मेरिट लिस्ट में आएगा, वैसा हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता। इसमें रिस्क तो है। अभी आप जिन कॉलेजेस में चाहते हो कि एडमिशन हो जाए उस कॉलेज में एडमिशन आपका हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता। तो फ्रेंड्स, जो भी डिसीजन लो सोच समझ कर डिसीजन लेना, और अगर आप चाहो तो किसी कॉलेजेस को कांटेक्ट भी कर सकते हो इसके रिगार्डिंग। वैसे भी जिसका नाम मेरिट लिस्ट में आ गया है और उन्हें अपना एडमिशन करवाने के लिए किसी कॉलेज में रिपोर्टिंग के लिए जाना होगा, उसके लिए अपने पास दो दिन का टाइम है। कॉलेजेस को कांटेक्ट करने के लिए मैंने सभी कॉलेजेस का उनके कॉन्टैक्ट के साथ एक वीडियो डाला है, उसकी लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में रख दूंगा। और फ्रेंड्स, आपको और कोई भी क्वेश्चन हो तो आप मुझे comment सेक्शन में comment करके बता सकते हो। और इस वीडियो को लाइक करना ना भूले और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूले।